99% लोग नहीं जानते लसोड़ा खाने के फ़ायदों के बारे में। सैकड़ों बीमारियों को दूर करने वाली जड़ी बूटी है लसोड़ा। सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद मानी जाती हैं इसके फल और पत्ते और बीज। फल हमारी समग्र सेहत के लिए लाभकारी होते हैं। पेड़ों के फलों के बारे में हम और आप पूरी तरह से अनजान रहते हैं। जैसे बहुत कम लोग जानते हैं, बरगद के पेड़ से गिरने वाले फल के कई स्वास्थ्य लाभ हैं। लेकिन यहाँ हम आपको लसोड़ों के बारे में जानकारी दे रहे हैं। लसोड़ों का वानस्पतिक नाम कार्डिया माइस्का है। लसोड़े का पेड़ भी बरगद की तरह बहुत बड़ा होता है। इसके फल बहुत चिकने होते हैं। दक्षिण गुजरात और राजस्थान के लोग इसे अपने खान पान में इस्तेमाल करते हैं। लसोड़े के पत्तों का स्वाद पान की तरह होता है। इस पेड़ की तीन प्रजातियां होती हैं, लेकिन लमेड़ा लसोड़ा फेमस है। बहरहाल आज हम इस फल के फ़ायदों के बारे में बात करेंगे। Hello friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ लसोड़ा खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, इसमें कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा फॉलो करें जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos. तो फ्रेंड्स, चलिए आइए बात कर लेते हैं लसोड़े के औषधीय गुणों के बारे में। लसोड़ा पोषक तत्वों से समृद्ध होता है और कुछ लोग इसे गोंदी या निसोरा के नाम से भी जानते हैं। लसोड़े में प्रोटीन, क्रूड फाइबर, कार्बोहाइड्रेट, वसा, फाइबर, आयरन, फास्फोरस व कैल्शियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसके साथ ही लसोड़ा एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होता है। फ्रेंड, चलिए आइए अब बात कर लेते हैं लसोड़ा खाने के 10 बड़े फायदों के बारे में। नंबर वन, लीवर के स्वास्थ्य को ठीक करता है लसोड़ा। लसोड़े के फल में लीवर को ठीक करने वाली कई गतिविधियां होती हैं, जैसे कि एक शोध के अनुसार तेल, ग्लाइकोसाइड्स, फ्लेवोनाइड्स, स्टेरोल्स, स्पेनिन्स, टेरोनिपिनाइड, गम्स और की उपस्थिति से पता चला है म्यूसिनेल लीवर हीलिंग गुण हो सकते हैं। Number two, high blood pressure के लिए फ़ायदेमंद माना जाता है लसोड़ा। हाई ब्लड प्रेशर दुनिया भर में सबसे आम बीमारी है, लेकिन आप इसे घरेलू नुस्खों के ज़रिए भी ठीक कर सकते हैं। एक शोध के अनुसार कार्डियोमाइस का फल में उच्च रक्तचाप विरोधी गुण होते हैं। पाँच सप्ताह के अध्ययन के बाद पाया गया कि यह फल निकलने रक्तचाप के स्तर को प्रबंधित कर सकता है।
ऑक्सीडेटिव तनाव को कम कर सकता है। नंबर थ्री, स्किन डिसऑर्डर को दूर करता है लसोड़ा। मानसून में स्किन पर फोड़े फुंसी होना आम बात है। ये समस्या बच्चों को खासकर देखने को मिलती है जो खेल कूद में किसी कीड़े के संपर्क में आ जाते हैं। ऐसे में अगर आपके पास लसोड़े का पेड़ है और उसके पत्ते को पीसकर प्रभावित त्वचा पर लगाएंगे तो आराम मिलेगा। जो लोग खुजली और एलर्जी की समस्या से परेशान हैं उनके लिए भी लसोड़ा सहायक है। इसके लिए आप लसोड़े के बीजों को पीसकर खुजली वाली जगह पर लगाएं, इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। नंबर फोर, गले की खराश मिटा देता है लसोड़ा। अगर आपका गला खराब है तो आप ठीक करने के लिए लसोड़े की छाल को पानी में उबालें, फिर छान कर पिएं। स्वाद के लिए आप इसमें काली मिर्च और शहद भी मिला सकते हैं। इससे आपके गले की खराश दूर हो जाएगी। इसके अलावा इसके पेड़ की छाल का काढ़ा महिलाओं को पीरियड्स में होने वाले दर्द से राहत दिलाता है। नंबर फाइव, ओरल हेल्थ में मददगार है लसोड़ा। बहुत से लोगों को कुछ चीज़ें खाने के बाद मसूड़ों में सूजन और दांत दर्द होने लगते हैं। ये समग्र ओरल हेल्थ में सहायक है। इसके सेवन मुंह के छालों को भी दूर किया जा सकता है। ओरल हेल्थ में राहत पाने के लिए आप लसोड़े की छाल का पाउडर लें और उसे दो कप पानी में मिलाकर उबालें और फिर इस ड्रिंक को पिएं। इससे दांत का दर्द, छाले और मसूड़ों की सूजन सब गायब हो जाएगी। नंबर सिक्स, जोड़ों का दर्द और गठिया में राहत दिलाता है लसोड़ा। ग्लूबेरी यानी लसोड़ा का नियमित सेवन गठिया से पीड़ित लोगों में जोड़ों के दर्द से राहत दिलाने के लिए जाना जाता है। एक शोध के अनुसार लसोड़ा के फलों और पत्तियों में एनाल्जेसिक गुण होते हैं जो जोड़ों के दर्द से राहत दिला सकते हैं। हालांकि ये दवा को रिप्लेस नहीं कर सकते हैं। नंबर सेवन, सफ़ेद बालों में फ़ायदेमंद माना जाता है लसोड़ा। अगर आपकी उम्र से पहले ही बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो लसोड़ा आपके लिए घरेलू औषधि है। इसके फलों से निकल निकले रस को बालों पर लगाने से सफ़ेद बालों की समस्या दूर की जा सकती है। आप लसोड़े के फल के रस को तेल में मिलाकर भी प्रयोग में ला सकते हैं। इस मिश्रण से सिरदर्द की समस्या में भी छुटकारा पाया जा सकता है। इतना ही नहीं, आप लसोड़े के पत्तों का लेप बनाकर बेहतर परिणाम पा सकते हैं। नंबर एट, सूजन करे कम। सूजन की समस्या जिन लोगों को अक्सर परेशान करती है उनके लिए लसोड़ा काफ़ी फायदेमंद होता है। जोड़ों में दर्द, सूजन होने पर इसके छालों का काढ़ा बनाएं। इसमें थोड़ा सा कपूर मिलाएं। इससे सूजन और दर्द वाली जगहों पर मसाज करें। छाल या फिर इसके पत्तों को पीसकर लेप लगाने से भी आराम मिलता है। नंबर नाइन, शरीर को बनाएं मजबूत। यदि आपको शारीरिक रूप से मजबूती मिलती है तो आप लसोड़े का फल कच्चा या सूखा भी खा सकते हैं। इसमें कई तरह के पोषक तत्व होते हैं जैसे protein, fibre, calcium, phosphorus, iron आदि। कई जगहों पर लोग सूखे लसोड़े से लड्डू बनाकर खाते हैं ताकि शारीरिक रूप से ताकत मिले, शरीर को ऊर्जा मिलेगा। इसका साग भी लोग खाते हैं। शरीर में आयरन की कमी दूर होती है। नंबर टेन, मासिक धर्म की समस्या को करे दूर। यदि आपको प्रत्येक महीने पीरियड्स के दौरान काफ़ी दर्द, पेट में मरोड़, कमर दर्द, मूड स्विंग आदि होता है तो लसोड़ा खाएं, छाल का काढ़ा पिएं, दर्द में आराम मिलेगा। I hope आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि ये जानकारी आगे तक पहुंच सके। और अगर आपने अभी तक unique tadka को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.